लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकून को प्रेस करें करें लेटेस् लेटेस्ट ॉ लेटेस्ट कर दो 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 झाल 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 आपको तो मालूम ही है कि जब अमरीका में सुरच गुरूब होता है तो हमारे निकलता है ये बिलकुल ठीक ये कुछ अमरीकी आत्ते हैं उनके जो अभी तक छुटी नहीं वैसे ये दिन तो उनके आश करने के हैं तो वो वो नहीं तो ये ये नहीं तो वो यू नो पयक्क किसी लडकी वडकी के अमरा तो नहीं है सर यही कहने के लिए मुझ नहीं खुल रहता अब खुडी गया तो डीटेल में बता दो कोई जड़की बसा नाईी मेरे बेटे को फिलाल तो ये मालूम पढ़ा कि उसका नाम है अन्जू अन्जू जैसे ज्यादा डीटेल मालूम पढ़ेगी फोरण आपके सामने पेश करते हैं फोरण जाओ और डीटेल लियाओ अभी गया एक्स्क्यूज मी आदा बरता है तभी वाह पाप सेर तो बेटा सवा सेर अजी हम तो नाम के नवाब रह गए असलमन नवाब तो आपके लाग साम है जी अजी हम पापके लापके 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 खिर्नी जैसी आखों वाली गोरे घोरे गालों वाली एक लड़की चिकनी चिकनी सी खिर्नी जैसी आखों वाली गोरे गोरे गालों वाली एक लड़की चिकनी चिकनी सी खिर्नी जैसी आखों वाली गोरे गोरे गालों वाली एक लड़की चिकनी चिकनी सी अरे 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 मैं फिसल गया अरे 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 मैं फिसल गया अरे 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 जाए हुआ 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 है देखा मैंने फापों में पलकों की सलाखों में ऐद हो गया हुँ मैं मस्तानी आखों में देखा मैंने फापों में पलकों की सलाखों में कैद हो गया हुँ मैं मस्तानी आखों में जब निकलना चाहा तो मैं हो लज गया तुर्ली जैसे आखों वाली गोरे गोरे गालों वाली एक लड़की चिकनी चिकनी से अरे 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 मैं फिसल गया अरे अरे मैं फिसल गया अरे मैं फिसल गया बात मेरी मान लो, मेरे दिल को जान लो, घड़कने तुम्हारी है, तुम चाहे जाभी लो बात मेरी मान लो, मेरे दिल को जान लो, घड़कने तुम्हारी है, तुम्हारी जाभी लो अरे उसके नामे हाँ भी है, मैं समझ गया खिरनी जैसे आँखवाली गोरे गोरे गालों वाली एक लड़की चिकनी चिकनी सी अरे, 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 मैं भुजल गया अरे, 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 मैं तो सित्मुच मिशल गया अरे, माजिनी जैया प्रधा, श्री प्रधा, शिल्पा, रवीना, पूजाभट, जरहट हट, हमारे लाट साब पढ़े हैं, चारो खाने पच्ट, अरे, सरकार, उठिये, उठिये, मेरे होते हुए, प्यारे लाल के होते हुए, आप इस तरह पढ़े रहेंगे, यह तो होड़ नहीं सकता है प्यारे की किताब में ऐसी हालत में इनसान का समलना वाकरी बहुत मुश्किल है, प्यारे, अरे सरकार, प्यारे के लाजिक के हिसाब से, जो सब के सामने फिसला, वो उसकी नजर में, उम्रा, तुछ पता चला, प्यारे जब भी गया है, जहां भी गया है, सब पता करके लात अगे तो आपने जोग्राफी खुद ही देख ली है लंबे लंबे बाल बंगाल के सुडॉल जिस यूपी का गुरा रंग कश्मीर का कली-कली आखें मदरास की ऐसा लगता है जैसे पूरा हिंदुस्तान एक ही सूरत में समा गया हो अब तो सरकार इस हिंदुस्तान पर अपनी मौबत का जंदा गार ही दीजिए कारे लिए हिस्ट्री बताती है शाह जहां कि ये नूर जहां महाराश्ट्र की है मेरा मतलब ये अंजू नाम की चिडिया बंबई से उड़ते उड़ते शिमला पहुंची है इस वक्त वो बिलकुल अकेली है और वो सिमला रेस्ट हाउस मे इसक्यूज में जी क्या नाम है जी मेरा नाम शबनम है लोग मुझे प्यार से शब्ब कहते हैं जी शब आब क्या मैं आपकी मदद कर सकती हूँ जी क्या नाम उसका प्यारे आप उनसे मेरी मीटिंग करवा सकते हैं यानि मेरा कुछ नहीं लानत है मीटिंग करवा सकते हैं प्यारे यह सर कुछ कहोगे नहीं अरे क्या कहूं सर मेरी तो कहने की शक्ती चली गई चैसूरत है प्यारे चैसे और बाद में कभी देखेंगे भी नहीं बाहर है बाहर प्यारे इस पहार को मन की पिंजरे में कैसे capture करूँ, क्या करूँ प्यारे करने को तो इस वक्ष देश की मौजूदा हालत पे वहस की जा सकती है खड़े खड़े तेरा का पाला भी पला जा सकता है इस टेलिस कोट की लंबाई चौड़ा ना पी जा सकती है और इस खुबसूरत लड़की को डिनर का न्योता भी दिया जाता है। Excellent idea. मैं इसको डिनर का न्योता देकर आता हूँ, आप खड़े खड़े तेरा का पहाड़ा पनी है। तेरा का तेरा तेरा दुनी, प्यारे. लेजे, आपको ये तेरा का पहाड़ा पूरा नहीं आता है। जिवाता है ना, तेरा के तेरा, तेरा दुनी, छबबेस, तेरा तीयों, तालेस, ते… Very good. What? प्यारे, अगर तुम चाओगे, तो काम बिगाड कर आओगे. आरे, सर, आप फिकर मत कीजिए, आप लाट साहब हैं, ये छोटे-मूटे काम करना आपको शोभा नहीं देता. आजी डिनर की अपॉइंट्मेंट क्या, इसकी मंगनी, इसकी शादी, बच्चों का मुंडन, मैं सब फिक्स करके अभी आया. यारे, सर, अगर कहीं गड़बड कर दी तो? आरे, सर, हिस्ट्री उठाके पढ़ लीजी, प्यारे को आज तक किसी लड़की ने इंकार नहीं किया, ये क्या चीज है, अभी आया. मैंने कभ इंकार किया? तो आज आज बजे मॉंग यूबी डिनर, ओके? ओके, बाई. वन फ्रेश लाइन विट सोडा, प्लीज. तुम खड़े-खड़े मुख्या देख रहे हो, औरर दिया है, ले आओ. नहीं मैडम, मैं वेटर नहीं हूँ. तो कौन हो तुम? मेरा नाम है त्यारे, मेरा जनम. अज से तीस साल पहले, मध्यप्रदेश के पच्मणी जगया पर, दिसंबर के दो तारीख को सुबह साथ बचकर बारा मिनिट पर हुआ. है मिसर, मैंने तुम्हारी हिस्ट्री नहीं पूछी. मैं पूछ रही थी, तुम यहां क्या कर रहे हो? मैं यहां पर दो सितारों का जमी पे मिलन कराने के सिलसिले में आया था. क्या मतलब? देखिए, हमारे एक लाट सहाब है, जो हमारी आख के तारे है, और एक आप है जो उनकी आख का तारा बन गई है. अब इन डो सितारों की, किसी पांच सितारों वाली होटेल की खाने की मेज पे मुलाकात करवा है, तो कुछ कहानी आगे बढ़े? लाट सहाब, यह लाट सहाब कौन है? देखिए, अब आपने पूछी लिया, तो बताना मेरा फ़र्ज है. हमारे लाट सहाब का जनम, आज से 25 साल पहले, उत्तर प्रदेश की 12 बंकी जगह में, 17 सितंबर को दोपाहर के 2 बज कर 22 मिनट पर वेगा है. अगर आपको उनकी हिस्ट्री पसंद नहीं है, तो मैं उनकी जोग्राफी बताता हूँ. कद 6 feet 1 inch, वजन 80 kg, और देखने में Hollywood, इसलिए लाट साब. चाते हो या पूलिस को बलाऊं? शिमला में? पूलिस? और वो भी मेरे लिया. इडियट. So kind of you. लफंगा. Thank you. Thank you. Bye. What a girl. What a girl. क्या वा जल्दी बता? अरे sir, होना क्या था? मान उसको ऐसी हिस्ट्री पढ़ाई, कि वो अपनी जोग्राफी भूल गई. कि वो मान गई? Oh sir, मैंने आपसे पहले ही कहा था. ऐसी कौन सी लड़की है, जो प्यारे को इंकार कर सके? दूर से तो ऐसा लग रहा था, क्यों नारास है? वो थोड़ी मिलने की जगह पे आपस में मिसंडिस्टैनिंग हो गए थी. वो कह रही थी कि शंकर विलास हिंदू होटल में मिलें. और मैं सजेस्ट कर रहा था कि वाइनोट माउंट व्यू. That's good, that's good. मतलब अपाइमेंट पका है. वो सर, शाम को आठ बजे माउंट व्यू होटल में खुदी टेबल बुक कराएगी और आपका इंतजार करेगी. खुदी टेबल बुक कराकर इंतजार करेगी? पस थोड़ी सी एक बात का ख्याल अरखिएगा. क्या मतलब? खाबराने की कोई बात नहीं, वो थोड़ी सी अजीब सी लड़की है. What do you mean? तेखिए, हो सकता है वो पहले नाटक करे. हो सकता है वो आपको देखकर पहचानने सेन का. Ah, impossible. That's all, that's all. वरना वो बड़ी मदांग पसंद है. बुझे करें भी, stupid, idiot, manvai लियाना. Very naughty. I'm proud of you, I'm proud of you. Thank you, sir. Thank you, sir. Hello? Huh? Kareemit. I hope I'm not late. My time ka bhaat pakkaam. I'm very punctual. Nice place. I really like it here. It's beautiful. देखे, mister. ये table मैंने book किया है. मैंने पूरा hotel book किया आपके खातर. प्यारे ने मुझे बताया था. ये आप मेरा इंतजार कर रही होगी. प्यारे? वो पागर? मगर काम का आदमी. अगर वो नहीं होता तो हम कैसे मिलते हैं? वैसे आपसे मिलने के बाद सिम्ला बहुत खुपसरत लगने लगा है. क्या? आज सिर्फ पहले विजय के सिंदिकियों में इतना ठहराव नहीं था. आपको गलत फैमी हुई है. गलत फैमी? आपके बारे में? कभी नहीं. Impossible. आज बहुत सारी बाते करने को जीच जा रहा है. ऐसे कभी महसूस ही नहीं हुआ था. अरे आप तो? सुना था. आज महसूस कर रहा हूं. Love at first sight. वाट? आप यहां से शराफत से तश्रीफ ले जाएंगे? या मैं मैं मैनेजर को बुलाओ? अच्छा मजा कर लेती हैं आप. पहले बुलाया आप यहां से भगाने की कोशिश कर रही हैं आप. हमें आपकी यह आदावी पसंद है. मैं आप से नहीं. अपनी स्वेहली रीटा से मिलने आए हूं. Welcome, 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 welcome. आप रीटा जी है न? आप रीटा जी है न? मैं आपको केक तक छोड़ के आप. जी, मैं चलिए. जैसी बातें करती हैं आप. एक होटल मैनेजर का फर्ज है कि वो अपने गेस्स की बेखभाल करें. वैसे आपकी शकल किसी फिल्म एक्ट्रेस से मिलती है. रीटा बादरी. रमा रीट. रीट. तुम्हें एक पैसा दोगे वो दस लाख देगा गरीबों की सुनो. अरे भाई साब, भाई साब महरबानी कीजिए. इन बच्चों को गोद ले लिजिए. मेरे पास इनको खिलाने के लिए कुछ भी नहीं है. मैं बेकार हूँ. नौकरी नहीं है. घर बाहर नहीं है. सिवा इन पास बच्चों के. मैं अपना तो गुजारा कैसे भी कर सकता हूँ. मगर इन पास बच्चों को तुम्हें नहीं पाज सकता. ये बच्चे. ये नौनिहाल. ये देश का भविश्य है. मैं देश के भविश्य को अपने हाथों से जहर कैसे दे सकता हूँ. महरबानी दीजिए. देश के भविश्य को बचा लीजिए. इन बच्चों को घोद ले लेजिए. माई बाप. माई बाप. ये लड़की. ये लड़की बहुत तेज भागती है. पीटी उशा बनकर एक दिन देश का नाम रोशन करेगी. ये लड़का ये निकम्मा है. इसको कुछ आता जाता नहीं. इसलिए इसके हीरो बनने के चांसेज है. ये थोड़ा जूट बोलता है. बहुत बड़ा नेता बन सकता है माई बाप. बहुत बड़ा नेता ये लड़का अरे रे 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 इसकी तो आखें बहुत तेज है. इंकम टैक्स में जाएगा तो बहुत नाम कमाएगा. और ये छुटकू इसको क्रिकिट का शौक है. दूसरा दावसकर 31 सेंचुरी और इंपोकेट कार लिखिए इसके हाथ में. ले लीजिए माई बाप इनको गोद ले लीजिए. पाज रुपए किलो के हिसाब से ले लीजिए मगर ले लीजिए. तो इस हाल में? आरे मैडम, जमाना बदल गया है. मजनू कोई और होता है. और दरदर की ठोकरें किसी और को खानी पड़ती है. क्या हुआ? मैडम, उस दिन आपने मेरे बॉस को होटल से निकाल दिया. उसने मुझे नौकरी से निकाल दिया. अब मेरा इस जालिम दुनिया से निकलने का वक्त नजदीक आ गया है. लेकिन निकलने से पहले, मैं अपने होने वाले पाचनाथ बच्चों को ठिकाने लगा देना चाहता हूँ. मुझ पर रहम कीजिए, इनसे दो दिन बच्चे आप गोद ले लीजिए. सुबह से एक भी बच्चे नहीं गया, और शाम तक अगर इन मैंसे सभी को ठिकाने नहीं लगा पाया, तो मैं खुदकुशी भी नहीं कर पाऊंगा. खुदकुशी? मैडम, मैं अज शाम को साथ बज़े के मेल से कटकर मरने जा रहा हूँ. और अगर साथ बज़े वाली ट्रेन लेट हुई, तो आठ बज़े के एक्सप्रेस से मर जाऊंगा, मगर मुझे एक्सप्रेस से ज्यादा मेल पसंद है. बहुत सर्फिरा है तुम्हारा बास. आशिक है न, आशिक. तुम्हें खुदकुशी करने की कोई जूरत नहीं है, मैं देखती हूँ तुम्हारे लाट साब को. यहारे लाट से चिननमाने की को हंचार बास. चुराया तुने दिल मेरा दिल मेरा चाने चान चुराया तुने दिल मेरा दिल मेरा दिल मेरा चाने चान चुराया तुने दिल मेरा दिल मेरा दिल मेरा चाने चान चुराया तुने दिल मेरा दिल मेरा दिल मेरा चाने चान चुराया तुने दिल मेरा दिल मेरा दिल मेरा चाने चान चुराया तुने दिल मेरा दिल मेरा दिल मेरा चाने चान चोरी की है यह सब, तुझ को यह कहना होगा, मैं हूँ तेरी पिया में हर बाद चुराया तुने दिल मेरा, दिल मेरा, दिल मेरा जाने जा चुराया तुने दिल मेरा, दिल मेरा, दिल मेरा जाने जा कर दो कर दो ये चरती जवानी, ये चहरा नुरानी, मगर पत्थर का है दिल भुरूर नहीं अच्छा, हुजूर नहीं अच्छा, जरा प्यार से जानी मिल, मिल, मिल ये चरती जवानी, ये चहरा नुरानी, मगर पत्थर का है दिल गुरूर नहीं अच्छा, खुजूर नहीं अच्छा, जरा प्यार से जानी मिल ये नखर, ये घुसा, बाबा तेरी खुब या चुराया तुने दिल मेरा, दिल मेरा, दिल मेरा, जाने जा चुराया तुने दिल मेरा, दिल मेरा, दिल मेरा, जाने जा कुराया तक शुने दिल मेरा, दिल मेरा, दिल मेरा, जाने जाने जार वाक मेरा, जाने जाने जाना है कर दिल मेरा, तो नहीं फंचा, इङआी झाले जाना तुने तूसी नहीं प्यल Agric数ैरी यिर है, प्यारी दूस्दaur your हीं ammal क्या तूने चारू किया पहली मौजर मेरे लिया यहाभी किया बादा वाभी किया बादा चलन है यह इस दोर का तो यह सकिया तेरा रहेगा सदा मेरा नहोगा किसी और का यह अभी किया बादा वाभी किया बादा चलन है यह इस दोर का बना सकिया तेरा रहेगा सदा मेरा नहोगा किसी और का यह रिष्टे यह ना आते हर्टम रहेंगे जमाँ चुराय तुने दिल मेरा दिल मेरा दिल मेरा चानिचा चानिचा बंबे जी हाँ मेरे ले कोई मेसेच यह लेटर आपके लिए तैंक्यू और यह आपके लिए तैंक्यू विजे अचानक डैडी की तबियत खराब हो जानी के वजह से मैं बंबे जा रही हो मैं तुम्हे इस बते पर मिलूगी क्या तुम बंबे जा रहे हो जी डैड यार तुम हो बड़े मस्त कर अंदर कभी चंडीगर तो कभी शिमले कभी शिकागो तो कभी हॉंग कॉंग यह बंबे जाने के अचानक कैसे तुजी डैडी आप तो जानते हैं कि मेरा हर प्रोग्रम अचानक ही बनता है कितने दिनों के लिए जाओगे जूही एक दो हफते के लिए अच्छा और किसी चीज की जरूरत हो तो मुझे बता देना जी डैडी तुम अब जाओ बंबई एरपोर्पिट में गाड़ी मिलेगी तो मुझे बंबे जा रहा है यार पता नहीं हमारे लाट साब को बंबई जाने का भूच क्यों सवार हो गया करबच के संबल के दूप्तने बंबच को क्या बापो पर द्रिया ऑगे लए यामारी मस्तान बाब आगे ले रहा हख खाए बावा क्या बात है आज हाद गाड़ी पर आ रहे ले अभी गोर्मेंट ने पेट्रोल इतना बेंगा कर दिये लाए, भगाईर पेट्रोल का गारी में आना पड़ रहे है चल दो गोली के छिलम बना चाल अरे दो गोली के क्या बात कर रहे है बावा, चार गोली के बना के रखी है है तेरे गले में सुरत कर देगा ज्यदा बात करेगा तो हाक है इल्ला यारब तु सबका कारसाज है और बंदे को ना देगे तु बंदा नवाद है इल्ला दर्द मुहबत की दवा कौन सी है और जिसमें मरता है जमाना वदा कौन सी है इल्ला हाजी मलंग दूला जन्नत के ते और हप्पिको था नभेताए जूंब राबर जूंब भाना जूंब भूंब जूंब अबंधु कि जुन शाठी पलेए देदज कहा है प्हीम शुआ सएन्सपर हूं चाहिं मुपना अब अब तु चिलम बना यार है अब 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 बार्निंग बॉस्ट बॉड मॉर्निंग किसको डुन टाई बॉस्ट अपन सब बताता है आई मेरिया किंग, आई मस्तान, आल मलूं, वाट ढूंता बस, अपन सब देगा बस, नो धुका, नो चीतिंग, चारास कच्छी केरी एकडम पियो, गांजा, अफीम, पाउडर, बस, इसको केवरे, कुछ नहीं मंगता बस, समझ यह बस, यह मंगता है बस, एकडम पियोर माले बस, धक्ता कैंग, ग्यान झायों सक्षी, दूचए है नहीं मंगता, राद आक्ता बस, जो द rashाब है, थाइड़ोकि उसे काउन? नमस्ते जी, मेरा नम विजय है, मैं सिम्ला से आई हूँ मुआफ किजेगा, मैंने आपको पैचाना नहीं, किस से मिलने हैं आपको? जिवा अंजू से मिलना चाहता हूँ अंजू? जी है, वो मझे सिम्ला पे मिली थी, उससे मुझे एकार्ड भी दिया है मैं अंजू का पिता हूँ तुम अंजू से मिलने आए हो? जी हाँ आओ ये रही तुमारी अंजू ये कैसे हो सकता? होनी को कौन डाल सकता वेटा जी सब कैसे हुआ? मेरी बेटी है दुर घटना का शिकार हो गई कब हो ऐसा? बहुत देर करती तुमने अंजू को मरे तीन साल हो गए तीन साल? ये आप क्या कह रहे? अरे कली तो मेरे साथ ही वो और आप के लिए? तीन साल के मरे? मैं नहीं मानता है से I don't believe it तुमारे मानने या ना मानने से क्या फरक पड़ता विजे बाबू? इनी बूरे कांदों के सारे अपनी बेटी की अर्थी उठाई है मैंने लेकिन ये कैसे हो सकता है? पिछले दस दिनों से वैसे भी मैं बहुत थक चुका हूँ अब मुझे मेरे आंस्नों के सारे अकेला छोड़ दो किसको खोज रहे लाए? आत्मा को खोज रहे लाए? आत्मा को खोजने काए तो जंगल बयाबा में जा काली रात, काला अस्मान अरे मसानू की रोनक मकानू में किदर है? परचाईये को ढूंते ढूंते तो खुद परचाईये में खो जाएगा चला जाए यहांसे निकल जा मुसम ठीक नहीं है चला जाए सरदम सरदार का बागी साब माल मुर्दार का विपधे लोच भुछ राम नाम सक्थ है एक दू तो ही नीरा सहरा तू भी ऐसे रूठ गया तो कौन है मेरा सुच जरातो आजा की दिल ने पुकारा एक दू तो ही नीरा सहरा एक दू तो ही नीरा सहरा करे पार खो ही नीरा सहरा करें भी नीरा सहरा तू तर मुड्र मुड्र प्यूश तू तू रूएगोगोगोगगोगोगोगगोगोगोग अजू अजू मरना चाहते हो क्या जी जी क्या रोड प्याते पे जीप नजार ने आती तुम्हें इंस्पेक्टर जेंट माथवर आम विचे कहां से आ रहे हो शिम्ला यहां कहा रहते हो पाली हिल बांदरा इतनी रात गया हवारा गर्दी करोगो तो बंद हो जाओगे मिस्टर समझें यह शिम्ला नहीं बॉम्बे है पता है पता है तो पर सीरे अपने घर जाओ समझें समझें जा सकता हूं जा सकते हो कौन? मैं विजय कौन विजय है अरे यह तो अपने विजय साहब है बाप करना साहब इसने आपको पेचाना नहीं आए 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 बहुत देर लगा दी रास्ता बोल गए थे क्या प्लाम है इतनी रात गए हो अल्ला कर रहा है भुला ए भुला छोटे साथ आए है अरे छोटे साथ आप अरे गोपाल साथ का समान उतारना अरे खड़े-खड़े क्या कर रहा है जा आए साथ आपके फोन के बाद तो बहुत देर तक जागते रहे अभी अभी आख सगी थी बिर्रूम का है जी सामने चाए पीएंगे हुँ हुँ सोबर कितने बढ़ी जगा दूँ आपको जब मैं उठोंगा तब बुला लोगा तब तो मुझे कोई डिस्टब ना करें जी आप मैं के एन सिंग विजय साब हैं जी आ हैं उनसे जाके कहो के के एन सिंग मिलना चाहते हैं तुमसे जितना कहा गया है उतना ही करो जी मगर उन्होंने कहा है के उन्हें कोई डिस्टब ना करें लेकिन हम कहते हैं कि उनसे जाकर कहो थीक है कहे देते हैं कि इस्क्यूज में कि ए यह यू बार्णि मिस्टर विजय राय साब ने ये पच्छीस हजार रुपे आपके लिए दिया है और सर्थ दस्तखत ओके और कुछ जरूत हुई तो मैं बूल दो मैं थांकियो वरी मुच्छ ओके गर्ग पादा हुई प्योग जीर म्यवतित राया च्छुट ओके प्योगाप झाल विए लिए्य। फ्योड़ोगोगा प्रादा भालाओं कि ऑके लिए योज़। छुए। हाई सुनीटा, हाई यू, लॉंग ताइम नोसी अंचु, यू स्टुपिद, तुमारी हिम्मत कैसे हुई मुझे ठूने की, हाँ देर यू ठाच मी, अंशारी, मुझे लगा, अंचु, कौन अंचु, अंचु, क्या बै, लग्यों बशारता, शाना बनता है, बुशारी करता है, चल भाहर दिखाता हूं तुझे, अरे मेरी, मेरी बात तो सुनो, इस सब, इस सब, क्या हो गया है विजे तुम्हे, कल रात को भी अंदा दून भागते हो, मेरी जीब से ठकराते हो, बचे हो, और आज ये सब, वो लड़की, लड़की, रात भी किसी लड़की की तलाइश में तो, अब मैं आपको कैसे समझाओं, अच्छा, आओ मेरे साथ, मैं जूद नहीं बोल रहा, मैं उस लड़की को अंजू समझकर उससे बात करने की कोशिश कर रहा था, कौन अंजू, तहां मिली तुम्हें, अंजू मुझे शिमला में मिली, तीन दिन पहले उससे अचानक बंबे आना पड़ा, तो वो मेरे नाम खात और कार्ट छोड़ गई, अच्छा, जब मैं यहां पहुचा तो मुझे पता चला कि वो तीन साल पहले मर चुकी था, खमाल है, जिस लड़की को तुम तीन दिन पहले शिमला मिले, यहां अने की बात पता चलता है कि वो तीन साल पहले मर चुकी, मैं जूर में बल रहा हूँ, मैं अभी अभी उसे वहां देखा था, I see, और कौन रहता उसकी घर में? उसके बुड़े पिता, बुड़े पिता, तुम एरे काम करते हैं विजए, उसके बुड़े पिता से जाके मिलते हैं, और उससे पता करते हैं कि आखरी चक्कर के हैं, अरे तु फिर आ गया, यह वो शेहरे जहां सस्ता खोन और महंगा पानी हैं, अपनी प्यास बुजाने काएं तो अपनी आसु से बुजा है, आसु पी और जी, या फिर यादों की भूल बुलईयां में अपनी वीरान मुहबबत का काला ताजमेल बना, अगरा जा अगरा, काउन जी मैं विजए हैं, विजए सब्सक्राइब, देखो विजए, मैं तुम्हे एक बार बता चुका हूँ के अंचु अभी दुनिया में नहीं रही, फिर क्यों बार बार तुम मेरे जख्मों को कुरेजने चले आते हो, जी मैं अब मुझे कुछ नहीं सुनना, एक मिनिट दीना नाची, यह क्या है, मैं जैन माथूर, सीबी आई ओफिसर, मुझे आपसे चंद सवालात करना है, क्या हम लोग अंदर आ सकते हैं? आईए, आप, मैं तीना नाथ, अंजू का बदनसीब पिता, क्या आप बता सकते हैं कि अंजू का स्वर्गवास कब, तीन साल हो गया है, पूना जाते वहां खंडाला में उसका गाड़े के अक्सिदेंट हो गया, पर कब, तेरा अगा सन 1988, खंडाला से उसकी लाश लाई गई यहां जेजे हस्पताल में, सारे बारा मजे पोस्ट मार्डम के बाद मुझे लाश मिली, और सारे साथ मजे शाम को इनी हासों से मैंने उसका अंतिम संस्कार किया, अब भोलिए, और कुछ पूछना चाहते हैं आप, देखिए दिननाज जी, हमें आपके दुखों का पूरी तरह हैसास है, लेकिन हम पुलिस वाले बिना सबूत के विश्वास नहीं करते हैं न किसी पे, यह कहना चाहते हैं न आप, वान मिनिट, अन्डू का जैस सर्टिफिकेट, व्याखवारों की कतरने और यह एक्सिडेंट का फोटो, अब तो यकीना है आपको, तीना नार जी आपके इं सारे सबूतों से साफ जाहर है कि अन्जू को मरेवे तीन साल हो गएं, लेकिन ऐसा तो नहीं कि उसकी कोई जुर्वा बहन हो, मेरी कोई दूसरी आउलाद नहीं इंस्ट्र साफ, मैंने तो बस एक ही सहारा थी अन्जू, उसे भी इस निर्दाई भगवान ने मुझे से चीन लिया, अब मैं आप लोगों से हाथ जोड की बिंदी करता हूँ कि बार बार अन्जू के सवाल करके, मेरे इस बूड़े की बची कुछी सांसों का अजीरन मत बनाएए, लेकिन दिनानाची बात ऐसी है के, देखी विजे बाबू, जो लड़की आपको शिमला में मिली थी, कोई और होगी, अन्जू तो चली गए, मुझे अकेला छोड़के चली गए, अकर वो यह चाहती के मैं अकेला रहने तो मुझे अकेला, जाएए आप, छोड़िये मेरा पीछा, जाएए चले जाएए आप, तुम्हे अभी यकीने विजे के वन्जू हुई थी? कुछ समझ भी नहीं आ रहा है क्या यकीन करूँ, अपनी आखों का या इनकी बातों का? अरे पहले मैं बूला था तो नहीं समझा, समझ समझ कर समझ समझ ना, समझ समझना भी एक समझ है, ना समझे वो अनारी है, राच कफ़ोर, ने लेगानों के शेर में भटक रहा है, अरे इदर सग लेगाने, सब्सक्राइए अश्जार्ष हैं निए दशेगा तो पानी भी नसीब नहीं हो एगा निकल ले लाज गारी पकड़ के फेटी बारी का फेटी बारी अरे विजे पागल है ये छोड़ो चोड़ दे मुलता है ना तेरे को जाओ चोड़ आओ विजी आओ विजी आओ ये तु खड़े खड़े क्या कर रिला चिलम बना ये नहीं संझेगा अतने को जब कराए माएगा सब समझने आ जाएगा विजी मेरी एक बात मानो तुम ऐसा करो देगो तुम एक भले आदमी हू ये अन्जू के जक्कर में ना पड़ो और शिम्ला वापिस सेले जाओ तो तुमारे लिए बहुत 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 बहुतर होगा एंद थैंक्स फॉर देलिप्स इस ओके थैंक्यू टेक केर विजी आओ ट्रॉय बाए बाए क्या का विजय अभी तक नहीं लोटा देखे सिंग साब जब तक वो नहीं लोटे आप उसके इंतजार कीजिए बंगले पर समझें अब जवानी का जोश है कुचल लड़पन है और मूडी तो वो हमेशा से रहा है तो सिंग साब मैं चाहता हूँ कि हमारी गहर मौजूदगी में आप उसका पूरा पूरा खिरार रखें क्यूंकि आप सिर्फ मैनेजर थोड़ी हैं हमारे वहीं हम तो आपको अपनी फैमली क तो कर सकता था जब फोन करो मालूं हुआ साफ़ाद नहीं नहीं गड़ पे यह कई इस विश्क का चक्कर तो नहीं है बेटा अगर बाप के नक्षे कदम पर चले तो इसमें बुराई भी क्या है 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 हुजूर आपने अपनी जवानी में कोई कम गुल खिला थे आजाद पं नवाब तुम तो जानते हो कि यह उम्र कितनी नाजुक होती है हम नहीं चाहते कि जो नादानियां हमसे जवानी में हुई उन्हें विजय दोहरा है तुम्हें तो याद होगा कि शादी के बाद भी सही तक ढूलने के हमने कितनी कोशिश की नहीं मिली पता नहीं जिन्दा जावी है के नहीं बहुत याद आती है कभी-कभी पुरानी यादों में खोय रहेंगे आप या चाल भी चलेंगे यार आजकल चाल तुम बड़ी अच्छी चलने लगे हो यारी बच निकलने का तुमने कोई मौका ही नहीं छोड़ा हम यह तो खुबी है मुझ मैं मौका मिल पर सही चाल चल देता हूँ यारी हम अपने बेटे के चकर में उल्डे रहे हैं और आपने मौका धून निकारा है अच्छा रहा है आप इस वक्त यहां क्या कर रहे हैं त्यूटी कर रहा हूँ तुमें से राज साहब आपको टेलेफोन पर कॉन्टैक करने की कोशिश कर रह हुआ हुआ है आलो जाहरी तुम कितनी देर से कोंट्टैक करने की कोशिश कर रहा हूँ सरु धर थ्क्री थे थ्सी तंपites यह तुम्हारी आवाज में घब्राहट क्यों है करने को तुम्हारे हर मूट को जानता हूँ तुम्हारी आवाज में जरा सी लर्दिश आई और मैं ताड़ गया क्या बात है क्या चुपा रहा हो अहाँ आहाँ आई नो लाव इस्ट विश का मामला लगता है है भी और क्या मतलब एक लंबी दास्ता है जारी तर्साओ नहीं मुझे परना नीन नहीं आएगी हमें अहाँ डैरी फिर कभी तर्साओ मत मेरे लाण हलो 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 पिजए मैं अंचु बोल रही हूँ अंचु मैं अभी तुमारे घर गया थे लेकिन तुमारे डैरी ने का कि तुम कि मुझे मरे हुए तीन साल हो गये है उन्होंने मेरा डैस सेटिफिकेट और पेपर के कटिंग्स भी दिखाये होंगे और तुमने यकीन कर लिया लेकिन तुम थी कहा बंबई पहुंचते ही मुझे अचानक पूना जाना पड़ा लोटते ही सबसे पहले तुम्हें फोन कर रही हूँ लेकिन ये कैसे ऐसकता है दो बार मैंने तुम्हें याद देखा मैं तुम्हें पीछा भी किया मगर तुम असरी हो विजे ये तुम्हारा नहीं ये तुम्हारी आशिकी का खुसूर है जो भी हो है तो मैं अभी इससे वक्त मिला चाहता हूँ अहां, अभी नहीं, दो घंटे बाद जूलियट पार्क में मेरा अन्तिजार करना, मैं जरूर रहाँगी पिजे विजे, what a surprise, मैंने सपने निदी नहीं सोचा था, कि तुम मुझसे मिलने सी जल्दी बंबे चले आओगे विजे, तुम कुछ बोलते क्यों नहीं, ये सब क्या हो रहा है, क्या, तुम्हारे डैटी तो कहता है कि तुम, मैं मार चुकी हूँ, यही न, विजे, ये एक लंबी कहानी है, फिर कभी फुरसत में सुनाऊंगी कभ मिले ये फुरसत, ये सब चकर मेरे समझ में नहीं आरा ओहो, विजे, उर्हें अमीरों से नफरत है क्यों, क्योंकि वो अमीरी नहीं इसलिए विजे, तो फिर क्या अमीर होना पाप है ऐसी बात नहीं है, विजे अंचू, मैं तुम से शादी करना चाहता हूँ मैं जानती हूँ, विजे लेकिन जिस औरत ने मेरे डैडी को धोका दिया वो भी एक करोड़ पती के एक लौती बेटी थी क्यों थी वारत? मेरी माँ माँ? हाँ ममी डैडी ने कॉलेज के जमाने से ही भाग कर शादी कर ली जब तक वैसे थे मेरी मा की महबद भी खुशियों में डूबी हुई थी पक घुजरता गया पंगले में रहने वाली करोड़ पती की बेटी खतम दो कमरों के फ्लैट में घुटने लगा फिर? जिस तरह खत और पार्सल पोस से आते हैं बस उसी तरह एक बच्ची को डैडी के दर्वाजे में डाल दिया और लिख दिया कि उसे भूल जाओ और वो बच्ची मैं थी मैं तरह सोचे दे जाए एक मा अपनी बच्ची को इस तरह छोड़ कर आमत मैं मैं सुस कर सकता हूँ तुम्हारा तुम्हारे डैडी का दर्द लेकिन हर दलत मन तो तुम्हारी मा की तरह नहीं होते पर उन्हें डर लगा रहता है फिर कोई अमीर जादा आकर उनकी बेटी को ले जाएगा और किसी दिन उनकी दर्वाजे पर तुम्हारे ऐसा हूँ? नहीं, मैं जानती हूँ विजे तुम ऐसा नहीं कर सकते तो चलो मैं तुम्हारे डैडी से चलकर बात करता हूँ अगर उन्हें तसलीक लिए मेरी गैरिंटी चाहिए तो मैं देने के लिए तैयार हूँ वो ऐसे नहीं मानेगे विजे कुछ दिन और घुजर जाने दो मैं उन्हें सब कुछ समझा दूँगी काम? करता हूँ मैं दोनो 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 दोनोदी तैयार हूँ दोनो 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 दोनोदी गैरिंश देदो देदो मुझे दिल, देदो देदो मुझे दिल, लेलो लेलो मेरा दिल, लेलो लेलो मेरा दिल रूठो ना ऐसे जाना, ना जुख है दिल दिवाना, रूठो ना एसे जाना, ना जुख है दिल दिवाना, रोई का पहले का पाज़ मैं रवलु केंग मैंग। मुझे दिन लेलो लेलो मेरा दिन लेलो लेलो मेरा दिन मैं तो हूँ कम से न मुझको गर्यू सताओ के तुम मैं अपनी जादे दूँगे और फिर पच्ता आओ तुम मैं तो हूँ कम से न मुझको कर्यू सताओ के तुम मैं अपनी जादे दूँगे और फिर पच्ता आओ तुम ऐसा भी सोचो ना कभी अतिशी नहीं ये दिल लगी मेरा जी ना होगा मुश्किल सनका पो जादे जादे दूसों सब्सक्ता आओ जादे चne wrap सब्सक्रादे 적った मैं अëlे मुश्क पहूदी जादे फ मुश्क प्रूस्क पातना सनका दास एस प्ली अवर्भी ऩारवान Lisकart झाल पूफ दित शी है मैंने तो समझा तुमको सीधी सी भोली भाली तुमने तो धमकी देके मेरी छुट्टी गर डाली मैंने तो समझा तुमको सीधी सी भोली भाली तुमने तो धमकी देके मेरी छुट्टी गर डाली छोटा सा सीथा सारा, परना हो गाईवारा, छोड़ोगी ना मेरा आच्च देदो देदो मुझे दिल, देदो देदो मुझे दिल, लेलो लेलो मेरा दिल, लेलो लेलो मेरा दिल झाल झाल तुम्हारे साथ तो वक्त का पता ही नहीं चला, कल फिर मिलेंगे, ओके, तुफान आने वोला, चलो मैं तुम्हें छोड़ाओं, नहीं, मैं खुद चली जाओंगी, अगर डारी ने देख लिया, तो खजब हो जाएगा, और तुम तो उन्हें अच्छी तरह से जानते हो, जा तुम्हारे साथ ड्रामा राजा, क्यों फोर मोमेंट नाइथ होड़, कि मैं मर चुकी है, रात काफी हो चुकी है, तैरी परिशान होंगे, ले चलती हूँ, अजो, जानी से पहले ये तो बताती ही, जाओ कि तुम्हारा कहां मिलोगी, तहीं असा नहों कि तुम्हारी झाल ये तुम्हारी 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 तु जबानी पे इतराने वाले कल्प जटायेगा धल जायेगा धल जायेगा थल जायेगा धल जायेगा तू यहां मुशाफिर है ये सराए पानी है चार रोज की में माहें तेरी जिन्दगानी है, आज जब आनी पेट राने वाले कलप चता है कि अगानी है जुआए तक मजे गलत मसमझीव हो कि आए के अन्जू की पस मिराख फूफू फिर अन्जू पिका तमाचा बना रखा तुमने जाच के दो बजे तुम अन्जू की चलाज करने आयो मैंने तुमसे कई बार कहा कि अन्जू को मरे एक दो दिन नहीं तीन साल हो चुके हैं तीन साल बहुत जूट बोल चुके हैं आप अंजू जिन्दा है और इसी दुनिया में है और आपको ये सुनकर ताजुब होगा कि आज वो मेरे साथ थी और अभी अभी मैंने उसे यहां छोड़ा है मैंने खुद अपनी आँखों से इस घर में आते हुए देखा है और आप कहने हैं क जबके अंजू इस दुनिया में ही नहीं रही आप कैसे पिता हैं जो अपने जिन्दा भीटी को मुर्दा कहते हैं और तुम कैसे आशिको जो एक मुर्दा लड़शी को जिन्दा समझे तो पागल हो गये तो आप है जो अपने चारो तरफ जूट की दुनिया वसा रखी है लेकिन जो मैं कहने जा रहा हूं वो सच है अंजू ने मेरा कोट पैन रखाया और अंजाने मेरी कार की चाबी ले आई है कार की चाबी क्या बात है खामुश्की हो गए वो अब तुम्हें कैसे समझाओं अंजू मर चुकी है तुम से पहले भी दो लड़के इसी तरह अंजू की तलाश में यहाए थे अंजू उनके पास से भी कुछ न कुछ चीजें उठा लाती थी जैसे तुम्हारी चाबी वो अंजू नही लगयिन, अपने मोसम्हारी पर मुझे तो तुम पर तरह सारा है सब्साइब मुझे अब भागो एक आत्मा के पीछे, अपागल हो जाओगे पागल कोई भी मेरी बात पर गीन नहीं करता एक दिन का रोना हो तो रोके सबर कर लेता लेकिन अब यह डिनका रिसे बन गया है मुझे इसक़्ों में कोई दिल्चस्पी नहीं यह वाई तुम मेरी बात मांतें क्यों नहीं तुम्हें लगता कि मैं कोई नाता कर रहा हूं तो आउ अव दूड़ा अपनी आंजु को यहां देखो गोल यहां देखो आओ नुड़ा अपनी अंजु को यहां तो में ठाजर proprio सिर millionaire. में मी जनजर बार, लगर! राजर ौटा रिंटuingा! में आजरा! पलनाखनी वम्हें दोडोन देना। रस्ता वोही और मुसाफिर वोही एक तारा ना जाने कहां खो गया दुनिया वोही दुनिया वाले वोही कोई क्या जाने किसका जहां लुट गया कोई क्या जाने किसका जहाल उट गया याहां एंड वरन नार पड़ुषी कर विड नाले घर पट्टों नेल्ए Mary Leahnight उट्टों नेल्ए याण्द वर्ण एंदे वुण मडत्रा सुन्दे दाब वरकला तो रान्टिकर यहста समय खिले भरकल्फुषी Lucy पारला य fino mentre जो झेलीना सांड़नीर, ख्याओ भ Gerry चला चल एक दम्माल बेकार एक दम्माल बेकार लेका आए लाए किना से लाए यह मुन्ना चमार का माल लाया है यह तन्ना ता रेंडी गरिया नाई हुआ यहां दो रखड़ेला जास्ते शानपदी कर रहा लाए क्या चले बच्चा तीन ते शल्च आला पानि रो खोगे और दूड ठोके बावा यह नया बे बोलवचान आपन के समझ में निणा रेला बावा अबै पानी रोके और दूड ठोके अए पानी कम स्याय दाए क्या बावा घुमा फिरा के बात करे ला है तुम्हा अबे घुमा फिरा के बात नहीं करेगा तो ये दुनिया वाले मस्तान को घुमा फिरा देंगे बावा एक मुद्दे की बात पूछना था अबे पहले तु यह बोल के सो रहे लाए के जाग रहे लाए इसको सोते में भी मुद्दे की बात याद आती चल बोल आगे बोल चल पहले तो यहाँ एक चिकना आता था अब दो दो चिकने आने लगे बात तो यह एकदम पते की बोल रहे लाए एकदम पते की बोल रहे लाए अब मालूम करना ही पड़ेगा कि उसका बाप कौन है और उसकी मा कौन है उसकी मा जसका बंदाईला कि पाřम मंदा डरुएव करना ही जसका संग्द कि उसकी मा कि है इंदा जसका फरुएव किशक्षा ngस्αिश 상황 पे neighborhood कि कि उसका खूएवि करना इन वात्वि करना हा टा। सबिसा हा तावद कि एक है और गड़ेव क है तो जसका झाना ही जसका इन वह अलो डैली नमस्कार श्राद हो रहा है जी डैली मुझे मालूम था कि तुम अपनी मां की बर्ची को नहीं भूलोगे पंडितों की आवादें आ रही है वैसे आज सुभा सवेरे मैं भी मंदर गया था और पंडितों को बिठा कर आया हूं जाली मुझे बहुत अकेला पन में से सो रहा है मुझे भी मेरे बिटे तुम तुम लौट आओ तुम्हे मालूम है कि आज के दिन तुम्हे मेरे करीब होना चाहिए आज के दिन मैं तूट सजाता हूं जड़ी हां हां बिटे जड़ी मैं आपको बात में फोन करूँ कोई बात नहीं तुम बात में टेलफोन कर लेना जे मेरी पूरी नजर है उस पर मालूम करता हूं अच्छा पांच जाओंगा अच्छा पांच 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 जड़ी क्या है जल्दी तो है अंजू मिल गई है अंजू मिल गई है अच्छा आप आई तो ही टो है यूचा जड़ी कर दो ही तो है अच्छा आप आप जड़ी कर दो ही तो है प्यूजर नूजर यो या, वहा ब हर शुद्ग को Marx नही नहीं, आभी नहीं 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 अभी नहीं अभी नहीं आरा बजने दे बारा तब मैं करूँगी तुझको इशारा अभी नहीं आरा बजने दे बारा तब मैं करूँगी तुझको इशारा बत्तियां बुझेंगी घड़ते ने बढ़ेंगी जो चाहें कर लेना तू अभी नहीं आ रहा बजने दे बारा अब मैं करूंगी अरे तुझ को इस शरा बत्तियां बुझेंगी घड़ते ने बढ़ेंगी जो चाहें कर लेना तू बत्तियां बुझेंगी जो चाहें कर लेना तू ला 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 तो लालाला लाला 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 समझती हूा मैं इरादा तेरा, हिदावा तेरा तो वादा बेरा है समझते हूं मैं इरादा तेरा है दावा तेरा तो वादा मेरा हो जल्दी पिर ये कि उसलो हो जाएंगे एक हुन बत्तियां बुझेंगी तरके ने बरेंगी जो चाहें कर लेना तो हुआ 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अंधिरा होगा अभी कुछ पल में चुपा लूँगी मैं तुझे ओचल में हाँ अंधिरा होगा अभी कुछ पल में चुपा लूँगी मैं तुझे ओचल में हाँ ने साल का मुआ तकर जो न भूल का उंग पर बत्तियां बुझेंगी धर्कने बढ़ेंगी जो चाहिए कर लेना तो अभी मुही यारा बजने देबारा तक में करूँगी अरे तुझको इस शारा बजने आ आ बुझेंगी दड़के में बढ़ेंगी जो चाहे कर ले लगती। कर ले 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 लेगे ले लेक अजाओ को माओना टो चाहे कर ले कर दो ह। क्राइभ कि तुमारी आंखिं ए धोका खा रही है विजय अगर वह अनजु नहीं तो इस तर Зबैंक गाने गार नहीं होती विजय वह तुम्हें देख्क्र गायब नहीं हुई वो गायब इसलिए हुई है कि गाने के बाद पब्लिक परिशान करती है आप मेरी बात मानते क्यों नहीं है अच्छा वही चलो मैंनेजर से मिलते हैं और उसे पूछते हैं कि मोना कौन से रूम में है आओ एक्ष्क्यूज मी येस आइम सी बिया ओफिसर जैन मातुर फर्माइए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं ये मिस मोना क्यों कोई गड़वर ने कोई गड़वर तो नहीं है बस उनके बारे में कुछ मालूमात करनी थी ये फर्माइए ये मिस मोना आपके हां हर साल नियर हैं गोवा की डांसर हैं हमारे होटल का प्रोग्राम इनी की वज़े से कभी सक्सेस्फुल राता है क्या हम उनसे मिल सकते हैं तरसल वो शो के बाद किसी से नहीं मिलती है हमें उनसे खास काम है सरकारी कुछ यूँँ समझ लिजए रूम नंबर 210 में हैं अंजू अंजू मेरा नाम अंजू नहीं मोना है लगता है आप किसी कालत कमरे में आ गया है जूट बोल रही हो तुम तुम मोना नहीं हो सकती, तुम अंजू हो अंजू तुम मुझे सिम्ला में मिली थी सिम्ला? मैंने कभी सिम्ला में प्रोग्राम नहीं किया और नहीं सिम्ला गई हूँ मैं तो गोआ की रहने वाली हूँ वहाँ की मशूर डांसर, मिस, मोना तुम मुझे धोका नहीं दे सकती अगर यकीन आए तो होटेल के मैनेजर को बुला कर पूछ सकते हैं आप होटेल के मैनेजर को पूछने की ज़रूद नहीं मैं जानता हूं तुम बंजू हो वाँ विजय देखिया आप इन्हें गलत समझ रही हैं मैं एक सीविया ओफिसर हूं और इनकी मदद करना मेरा फर्ज बनता है दर असल जिस लड़की का जिकर कर रहा है उसकी शकल आपसे हुबहु मिलती है कहीं आपकी कोई जुर्वा बेहन तो नहीं है जी नहीं अच्छा ओके सॉरी फ़र ट्रबल थैंक यू मैं कैसे यकीन करूं कि वंजू नहीं है विजय तुम एक आत्मा का पीछा कर रहे हो शीज नॉट अम सॉरी आत्मा नहीं है मैंने उसे बाते किये उसे चुआ है उसे मैंसूस किया है मैं तुमारी बात मान लेता हूँ लेकिन दीनानाथ अपनी बेटी को मुर्दा कैसे कह सकता है विजय तुमारी बाते कहानी और एक अफसाना लगती है अब देखो न दीनानाथ ने डेट सर्टिफिकेट डिखाया अगबारों की कटिंग दिखाई है उससे साफ जाहर होता है कि अन्जू मर चुकी है विजय अगर देखो तुमें इसा करोगे न तो तुम एक अपने लिए बहुत बड़ा खत्रा ले रहे हूँ विजय ठ्राइएन अंडिस्टेंड चलो मैं तुमें घर तक छोड़ाता हूँ एक मिनिट तुम जरा कार तक चलो मैं अपने असिस्टेंट को इंस्ट्रक्शन दे कर आता हूँ हम अन्र कली से मिलने आएल है तेरी अन्र कली तेरे को नहीं मिलने आएल है जिसको तु ने देखा दर असल वो तेरी अन्र कली नहीं है मजा कर देख सन्र कर के वनार कली के साय के पीछे लगा दिए लाय कुछ समझाय के नहीं समझाय यह मान सिंग भो रहायला- मान सिंग समझ समझ कर समझ समझ ना समझ ना भी एक समझ है ना समझे वो अनारिय ए किललया हईटिन यार दिल की लगी बुझा दे अज मेरे वाल Healthcare दिल की लगी बुझा दे, अज मेरे वाले खाजा, अरे इसकी उल्जन सुल्जा दे, I'm sorry, तुम्हे मेरे अंतजार करना पड़ा. क्या सोच रहा हूँ? मस्तान है था. कौन मस्तान? वही जो अंजु के घर के नीचे रहता है. कुछ बोला? काफे कुछ बोला पर मेरे कुछ समझ में नी आये. खर चलो तुम कहन पागलों की बातों पर ध्यान देते हो. तुम घर चलो. चलो तुम्हे तुम्हे चल रहे थे? नहीं क्या है कि वो आज नए साल की रात है न? कोई गर बढ़ अगर ना हो जाए. तुम्हे तुम्हे छलो फिर मिलते हैं. रोके, एपय नियूएज ब्रेदर. आपय नियुह्यवर. नियुएज नाइट और तुम? क्या? तुमने विजे से क्या बखवास की थी वही विजे जिसे तुम होटल में मिलके आ रहे हो अच्छा वो विजे कहने को बहुत कुछ था अगर कहने पे आते मगर अपनी तो यह आदत है कि हम कुछ नहीं कहते अगर आज के बाद तुमने विजे को तंग किया तो तुमारा अंजाम अच्छा नहीं होगा समझें अंजाम तो वाकई अच्छा नहीं होगा लूट है अजी होगा भुपण जी अपण यह कोट यहां किसा है? बोला मुझे क्या पता साथ? मैं तो अंधर का नौकर हा? बाहर के तो यह दोनों साहब, मैं तो गेरी से लेकर गारी तक यह तो हम मैं बाहर का काम करता हूं, ठीक है पर यह कोट तो अंधर का है बखवास बंच करो ना पूछ रहो यह कोट यहाया कैसे सो रहे थे क्या तुम लग बोलते क्यों नहीं बोला साथ रात के साड़े तीन बजने को आ गए अब फिर चारों तरफ नए साल का हंगामा मैं अंदर वो कहराज में वो अपनी जौपड़ी में भला कैसे पता चलेगा कि यह कोट यहां कैसे आया मैं अपनी जौपड़ी में मैं अपनी जौपड़ी में प्यार तो है जनल का बर्धल एक जनल की बाप नहीं है प्यार तो है जनल का बर्धल एक जनल की बात नहीं है वो पल बरत जैसा लागे जो पल तो मेरे साथ नहीं है प्यार तिरा पाने के लिए का जनल यह दो बारा तुम्हारे जूत परेव और इस नाटक का इससे पैतर मेरे पास आओ तो जवाब नहीं तुम शायद यह तमाचा भूल जाओगी लेकिन मुझे उमर भर याद रहे गई क्योंकि मैंने तुमसे प्यार किया है मैं नहीं जानता था कि इस मासूम चेहरे की बीचे एक गिनाना रूप है तुम्हारा क्या मिला मेरी जंदगी, मेरी महबबत, मेरे जजबातों से खेलकर हाँ मैं मजबूर थी विजय ऐसी काउन सी मजबूरी थी जो तुमने मेरे सपनों के महल को चकना चूर कर दिया मैंने तुम्हे थोगा नहीं दिया विजय मैं भी तुम्हारे लिए इतना ही तडपती रही हूँ जितना के तुम मैं ना तो कोई आत्मा हूँ और ना ही मोना मैं तुम्हारी अंजू हूँ अंजू हूँ बस अब मुझ से और कुछ मत पूछना मैं कुछ नहीं बता सकती अगर किसी ने तुम्हे देख लिया तो घजब हो जाएगा किस ने देख लिया क्या छुपारी हूँ तुम उटसे बताती च्यों नहीं मैं कुछ नहीं बता सकती हूँ मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि तुम्हारी जान खत्रे में है मेरी जान तो मेरी जान की फिकर मत करो, मुझे उस आदमी का नाम बता तो बागी मैं समझ लूगा अगर मैंने उसके बारे में कुछ कहा तो, वो मेरे भाई को तुम्हारा भाई? मेरा छोटा भाई उसकी कैद में है, आज तक मेरी इस कमजोरी का फाइदा उठाता रहा और मैं उसके इशारूप पर नाचती रही किसकी? अगर अब भी तुमने उसका नाम नहीं बताया तो मैं अपनी तुम्हारी और तुम्हारे भाई की मदद नहीं कर सकूँगा प्लीज अंजू बता दो सीबी आई आफिसर, जैंद माथुर जैंद माथुर झाल झाल अरे विजय ये चानल मेरी याद कैसे आगी आओ यहां से गुज़र रहा था तो सोचा तुम उसे मिलता चला जाओ इस प्लेस थैंक यू फोक अहां थैक्स अभी चैपी करा रहा हूं अरे वह कमाल है पहली दब घर आयो आखर इतनी जल्दियानी क्या जरूत है मैं एरपोर्ट या रहा हूं एरपो लेकिन अचानक जिन्दगी में हर फैसला मैंने अचानक ही किया है सिम्ला से बंबे अचानक आया हूं यहां से सिम्ला अचानक जा रहा हूं इसमें कोई ताजुब की बात नहीं है और उस लड़की के बारे में क्या सोचा है तुमने बहुत सोचने के बात इस नतीजे पर प पर चलता रहा, तब मैं सब समझ चुका हूं, कि वो सब मेरी नजरो का धोका था, अन्यूए मैं आपकी मादद का बहुत बहुत शुक्र गुजार हूं, वस यही कहने आया था, अच्छा, चलता हूं अलो, मैं अमर बोल रहा हूं, मुझे कल शिमला आ रहा है, क्या उसे हमारे प्लान का पता तो नहीं चल गया, मुझे लगता तो नहीं है, देखो, वो शिमला पहुँच जाएगा तो हम अपने मकसद में काम यापनी हो पाएंगे, उसे वहीं खर्दम कर दो के रोकनी सकते तो, अगर उसे खताम ही करना होता, तो मैं उस दिन कर देता जिस दिन बो बॉम बे आया था, उसके खाथ में से मेरा मकसद हल नहीं होता, बैवाकुफी मत करो, मैं तुम्हें सिर्फ चार दिन की महलत देता हूं, चार दिन में एकाम होजाना चाहिए परना मुझे बॉम बेरना पढ़ेगा। अलो? सर, मैं विक्रम बोल रहा हूं. हां, बोलो. सर, कल हमारे होटल के वेटर ने रात तीन साड़े तीन बजे के करीड विजय को होटल की लॉभी में जाते हुए देखा. विजय का इतनी रात होटल की लॉभी में जाना, सर, मुझे शक है कि कहीं विजय? शक नहीं, यकीन है मुझे. यह देखो, तुमारी कल्ती का नतीजा. सुनू, सुनू, तुम बोलते क्यूं नहीं? सुनू! अब यह कभी नहीं बोलेगा, क्यूंकि मैंने इसे खत्म कर दिया है. आइ! यह तुमने क्या कर दाल, इस मास Woo बचकी को माड़ डाला! मैने तु इसके अजाथी माञई थी और तुम नहीं ऐसे क्यूं क्या? क्यूं!? क्या मिला तुमि एसे मारकर, बोला क्या मिला? मैं तुमना भाई को बैठी, सब कुछ को Performance याद है मैंने तुमसे कहा था कि तुम्हारा एक भी गलत कदम तुम्हारे भाई की मौत बन सकता है तुमने इसा क्यों किया क्यों किया रोमत तुम्हारा भाई जिन्दा है क्या मेरे सोनु जिन्दा है मेरा भाई जिन्दा है एक मासूम भाई की मौत क्या होती है, ये एसास दिलाना था तुम्हें, मैंने इसे सिर्फ एक घंटे के लिए बिहोश किया है, ताके तुम मेरे साथ दुबारा नादानी न कर सको, अगर इसके बाद भी तुमने मेरे साथ कोई चलागी करने की कोश्च की, तो तुम्हार जाओ, और जाकर विजे से कहो, विजे, तारी ममी के बाद अगर इस दुन्या में मेरा कोई अपना है, तो वो है मेरा छोटा भाई सोनू, जिसकी खुशी के लिए मैं हर तकलीफों को सैती रही, और उसके माथे पर बल ना आने दिया, अज वही छोटा भाई माथूर के अगर उसे कुछ हो गया, अपने आपको कभी माफ नहीं करूगी, तुम फिकर मत करो, सौनू को कुछ नहीं होगा, मैं तुम्हेरे साथ हूँ, अब तो तुम ही मेरी उमीद के आखरी किरन हो, तुम ही मेरा सहारा हो, रो मतंचो, मुझ पर भरव से रहो, मैं उस माथूर को, नहीं विजय, तुम माथूर को कुछ मत करना, परना वो लोग मेरे भाई को मार्ज डालेंगे, तो फिर तुम ही बता में क्या करो, माथूर कल बंबे से बाहर जा रहा है, तीनानाथ अकेला है, तुम उसके जरिये, मेरे भाई तक पहुंच सकते हो, तीनानाथ, यस, दीनानाथ का है, कौन दीनानाथ, इस नाम का कोई आदमी आने रहता, लगता है तुम किसी घलत पते पर आ गयो, पता वही है, सिर्फ चेरे बदल गये हैं, और चेरे बदलने से पता नहीं बदलते, दीनानाथ का है, दीनानाथ का, बता, नहीए भाह लूँ, बता, बता, भाह लूँ, म्हालो इसे, खड़ो इसे, फारगा उसे, नहीए भाह लोँ, परॉब जोड़ो, अच्छयोगा सब आप आ गये, वरना ये मेरे को मार डालता था साब ये मालूम होता है पागल है He is mad sir, he is mad जूट बोलता ये God promise साब, मंगता है मंगता है तो इन लोगों से पूछ लो हम सब लोग घर में बैठकर enjoy कर रहा था साब और ये साला पागलों के तरह आकर मारा मारी तोड़ता रही करने लगा साब आप इसकी बातों में मता हैं इनस्पेक्टर ये जूट बोल रहा है, ये दीनानाथ का घर है मैं मंगता है तो प्रूफ देता है साब हम लोग इदर 20 साल से रहता है यहाँ न दीनानाथ नम का कोई आदमी था न है साब कौन दीनानाथ? उसके बारे में मैं नहीं जानता पर इसके जरीये हम अन्जो के भाय तब पहुंच सकते हैं इनस्पेक्टर ये अन्जो कौन है? इनस्पेक्टर साहब इस आदमी ने मेरा जीना मुश्किल कर दिया है लगता है इसका दिमाग ठीकाने नहीं है ये पागल है पागल? ये न्यू येर नाइट को भी मेरे पास आया था किसी सीबी आई ओफिसर के साथ सीबी आई ओफिसर? कौन तो वो? मातुर, ये जानती है उसे? मैं जानती हूँ? वो आदमी तुम्हारे साथ आया था और मैं उसे जानती हूँ अंजू ये क्या पकवास कर रही हो? मेरा नाम अंजू नहीं, मोना है मोना और सुनो, मिस्टर तुम्हारी ये आई दिन की खिट-किर से तंग आ चुकी हूँ इंस्पेक्टर सहब मैं खुद पुलीस सेशन जाकर इस आदमी के खिलाफ कंप्लेंट लिखवाने वाली थी अच्छा हूँ आप इसे यहां ले आए कम से कम इसे मेरा पीछा तो जूटेगा अंजू इंस्पेक्टर सहाब, ये आदमी पागल है आप पहले इसको किसी पागल खाने में ले जाकर इसका दिमाग ठीक करवाईए चलो आप एक तो जूटेब दिमारा अपने सकुन के लिए वहरी गुट है पांटास्टिक क्यूं ऐसा क्यूं कर रहते हो तम अपने सकून के लिए क्या बिगारा है विजेने तुम्हारा उसने क्या बिगारा है और क्या समारा है पल-पल का हिसाब इस दिल में लिखा हुआ है चुन-चुन के हिसाब लूगा उससे आखिर आखिर तुम चाते क्या हो मैं चाता क्या हूँ मैं चाता यह हूँ कि वो पागल हो जाए पागल हो जाए वो मैं पागल नहीं हो छोड़ा मैं पागल नहीं हो मैं पागल नहीं हो नहीं हो मैं पागल इसमेड सर ए यह बिर दतक्षो कि झाल, आट एPart इरी उसोय अधियों को नहीं जांता तो फिर से लिए काम करता है माथूर के लिए कौन माथूर माधोर नहीं काम करता हूं अधियी मेरे को बोला हूं तुम्हारा पर नदर रखने के लिए इस वक्त ही तरक होगा उसका एंट्रेस तो नहीं मालूम वो सेंट जार चार्च में मुझे रोज मिलता है दिखता कैसा वो उसके सर पे भाल लही है उसके साथ एक लड़की होती है जिसके बालों में लाल गुलाब होता है वो पागल हो चुका है पुलीस का कहना है विजए पागल हो चुका है वो पुलीस के हाथों से भी फरार हो चुका है अभी तक कोई पता नहीं चला मैं तलाज कर रहा हूँ ओके हलो कहां थे तुम कब से तुम्हें कॉंटेक करने कुश्च कर रहा हूँ लेकिन तुम काम की बात करो मिझे एस्पसाल से भाग चुका है क्या सौमी कहां था सौमी जखमी हालत में मिला है देखो तुम अपने मक्सर में कामयाब हो चुके हो अब मुझे क्या करना यह मुझे छोड़ दो कोई गलत कदमत उठाना समझे ठीक है और अंजू अंजू अभी भी हमारी कैद में है अब दौलत मेरे हाथ तक नमें ज्यादा दिन दे रहे फुशार है न ओके ओके तुम तुमसे मना किया था कि यहां कभी मता ना अगर किसी ने देख लिया तो क्या करते साहब दूसरा कोई रास्ता भी दो नहीं था ऐसा कौन सा पहार टूट पड़ा वो राई साहब आगे थे क्या हम राई साहब आगे हम बाई साहब हर नोकर को पहचानते हैं न इसलिए हम लोग वहां से भाग निकले बाहदर भोला का है वह तो जब से पलीस आई है तेरके मारे काम पर नहीं आये ठीक है तुम जाओ ठीक है तुम जाओ ठीक है साहब अब आया है उट पहण के नीचे बाई साहब वाट अठर रविश वो भागल हो ही नहीं सकता ये कानून कैसा है आपका एक समझदार नौजवान लड़के को पढ़े निक्खे लड़के को आप किसी जलील गुंडे के कहने पर भागल करा कर दें और एक मेंटल हॉस्टिडल में ले जाएं कम से कम 1.500 फोन में आप कर चुका हूँ और आपने एक फोन करनी की जहमत कवार नहीं की कहां गई है नो कर लो सुबह से इंदीवारों से सर्ट करा रहा हूँ मैं अपना और ये साब कौन है जी मैं जैन्थ जैन्थ कौन आप भी पुलीस वाल है क्या जी नहीं मैं विजय का दोस्त हूँ और हम दोनों साथ ही अमेरिकमें थे विजय के दोस्त हो यूँ खड़े की हूँ आव बटे आव बटे तेंक्यू विजय घर पे नहीं है तुम्हें पता नहीं क्या यही कि यहां की कंबख्त पुलीस ने उसे पागल करार कर दिया है पागल और विजय पताओ यह आप क्या क्या रहे हैं किसी जलील गुंडे ने एक कंप्रेंट की और पुलीस ने जाके मेरी लाडले को पकट लिया और एक mental hospital दाखिल करने लिजा रहे थे कि भाग निकला तुम कम मेरे थे उससे जी यही कोई पांच-छे दिन पहले तो कैसा था जी बिल्कुल ठीक ठाक था लेकिन थोड़ा सा डिस्टरब लग रहा था डिस्टरब्ड? जी हां किस बात पे? जी मैंने पूछने की कोशिश तो की थी लेकिन ताल गया और कहने लगा कि यह मेरा परस्नल मामला है यह परस्नल मामला क्या हो सकता है? कुछ सुठा ही नहीं देगा आप खड़े-खड़े क्या देख रहे हैं? मैंने आपसे पूछा थे कि आप सारे दिन कहा रहे? आपने जवाब तक नहीं दिया आप इनसे बात कर रहे थे जी हाँ मैं इनसे बात कर रहा था मगर आप मैं आप से बात कर रहा हूँ कुछ तो इधार फर्माईए मैं होटल मोना के होटल में गया था कौन मोना? वही जो वहाँ पर डांसर है जिससे विजय साहब न्यू यर नाइट पर मिलने के लिए गये थे डांसर? कौन सी डांसर? वही डांसर जो की विजय साहब के पागलपन की वजय हो सकती है तफ और नॉनसेंस बेटे देखो तुम तो जानते हो कि विजय मेरा इकलौता बेटा है हमारे खांदान का एक ही चश्म जराख तो मैं जीते जी उसको उजड़ता हूँ कैसे देख सकता हूँ तुम ही बता मैं क्या करूँ अगर आप मेरी माने तो ये काम मेरे जिम्में देने है मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं विजय को आपके पास वापस लेकर आँगा लेकिन इस बीच अगर आप पुलीस से ना उल्जें तो बेतर होगा क्योंकि वो जान बूच के काम बिगाड़ भी सकती है हाँ मैं खासतोर से विजय की तलाश करूँगा हाँ मुझ पर किसी को शक भी नहीं होगा और मुझे पूरा यकीन है कि जब विजय मुझे देखेगा तो खुद बखुद मेरे पास आजाएगा ड़न ड़न Help me my son God bless you करका कि लिए मिडंग ये मिची एस ड़्र व division प्सका बिए महीं बीदाटा फिदा अज़ा लूटा लूटाटा लूटा लूटाट नूट लूट कोशाली लूटा लुटा लुटा लूटा सद्टा लूास लुटारा। ब्रहुचिटा हुआ हुँछ फो डो अन्जू का भाई का ने नहीं मालूम, बाल्दाप दरू खाना दरू खाना ताथ है अकेली, संग साथी न सहेली तुर्या, अकेली, संग साथी न आ तुस्री पढ़े अपको आं गई? का अपको वहाँ? अपको वहाँ? तुस्री पढ़ी पढ़े? यहाँ क्या हुआ? तो हाँ क्यों रहाँ? तु पागर हो गया? मा, आज मैं बहुत खुश हूँ सच? तु खुश है? तो बहुत अच्छ है है? मैं भी खुश हूँ चल दोने मिलके खुश होते हैं मा लेकिन तुखुश क्यों है इस दुन्या में किसी को इतना खुश रहने का हाख नहीं दिया जाता मैं भी बहुत खुश रहा करती थी लेकिन इस दुनिया के बड़े-बड़े लोगों ने मेरी सारी खुशी चीन ली जिन्होंने तेरी खुश्यां चीनी थी माँ, मैंने उनका चैन चीन लिया है माँ, आज 27 साल के बाद मुझे पहली दवा सकून नसीब हुआ जिस आग में मैं जिन्दकी पर सुलगता रहा, तलगता रहा आज उसी आग की जरा सी एक चिंगारी की चमक ने किसी की जिन्दकी को दिल में ला दिया है अब उसे एहसास होगा, कि अपनों की बेबसी पे कैसे तरपा जाता है अपना? कौन अपना? राय साहब अजे कुमार राय साहब अजे कुमार? कौन है ये? मा ये वही नाम है जिसके होते हुए तेरी मांग सुनी रही ये वही नाम है जो मेरे नाम के साथ ना लग सका ये वही नाम है जो तुझे इस भरी दुनिया में तकलिफे सैनी के लिए अकेला छोड़के चला गया जहां तेरे खालात और तेरी जुबान दूप छाओं की तरह बदलते रहे माह कभी तुझे एसास हुआ और माह कभी तुझ सब कुछ भूल गए यही है वो नाम यही है वो नाम मैं पेटर बोड़ां सर I'm sorry सर विजय को तारुखाना डिटे का पता चल गया है मैं बजबूर था सर अगर मनें बताता तो वो मुझे जान से मारतेता इस अमर के चक्कर में मैं बर्बाद हो जाओंगा वालत तुह से जाएगी उपर से चेल किया माखानी बनेगी और जाकि उसे कहो कि उस पच्छे को लेगे तो तिन दिन के लिए कहा हो जाए यहाने की गलत कर दोने बनाए है कि लो तो vagy बन्लग कर दो कर दोने बनाए है कर दोने बनाए है मेरी असलिए आवाज है और यह है मेरी असलिए ना में मस्तान लंगडा हूँ और ना चर्सी इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर इन ए अंसारी आप प्राइम ब्रांच तो यह भेज इमेलो जैसे मुझरिम के गिरफ्तार करने के लिए कभी कभी यह भेज भी बदन लापड़ता है कौन डिमेलो वही जिस इसे तुम दिनानात के नाम से जानते हो हाँ दिनानात के सजा याफ्ता मुझरिम डिमेलो है जिसे बैंक के फ्राट केस में 15 साल की जेल हो चुकी है जेल से निकलने के एक महिने बाद जब मैंने उसे बैंक से 50,000 रुपे निकालते देखा तो मुझे शक हुआ कि जरूर कु किया उससे पता चला कि वो एक नया जाल बुन रहा है तो तुम दें उसे गिरफ्तार क्यों ही कि पिमेलो अब हमारी हिरासत में है उसी से पता चला है कि अंजु का भाई यहां था था माथूर उसे यहां से ले जा चुका है कहा वर्तक नगर बाजार है तुम का ले जारो मुझे आ अहँ जा गाई मुझे आ अंकल आपापे जो हो सक जो एक की ऐसे जटे आ हो लोना उनल vedere का जलो practically वजैनलो मुजैंबेर्ने-ची का करना इत हो हो ईतव है यह जय हैंट का तुम बलीचक कुम ऐसे कि यहां कि चले आए तुम्हें तो यहांने समना किया था और कोई चारा भी नहीं था विजय को सब कुछ पता चल गया है और यह कम बख्त पुलीस भी मेरे पीशे पड़ गई है और यह तुम खुल खुला मूठ आ उपर चले आए अरे आना ही था तो कमस कम बख्तों के दफना आते मेरा मकसद खुन खराबे से नहीं है नवाब मैं तु सिर्फ विजय को पागल देखना चाहते हो यह जुम्ला सुनते सुनते मेरे कान पक गए हैं तुम तो अपने मकसद मे काम्याब हो गए अरे इसे खतम कर आते तो आजी जंग भी जीच जाते पर खुर्दार दर और देशत की इंटों पर इस दौलत का जंदा ले रहाए जाता है अफिर अपने मकसद में काम्याब होने के लिए अंजी उमारे कब्दे में थी लेकिन नवाब में आगे सस्राल व कर आप तो तो जाए है पुलिस ने तुम लोगों को चारों तरफ से घेल लिया है अपने आप को कानून के हवाले कर दो वरना अमर अपने आपको कानून के हवाले कर दो अपने आपको पुलीस के हवाले नहीं किया तो हमें मजबुरार उपर आना पड़ेगा इस सब्सक्राइब इस बच्चे को गोलियों से चल नहीं कर दूगा और यादे इसके जिम्मेदार तुम होगे सिर्फ तुम समझे बच्चाओ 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 विजय उपर अंपोच कर रहा है अपने आगबी लेजॉर से वहीं ख़ग करदो झाल झाल कि प्राइब ना प्रशाइब दुट आप प्राइब दुट अमरी कि मा को लिए विजे, बचाओ, बचाओ, मुझे कई, बचाओ, मुझे, बचाओ, बचाओ, आए, आए विजे, गोलियों की आवाज कैसी है? विजे की मौत का जश्ण मनाया जा रहा है छोड़ो, जाओ, बचाओ पर जो पर जो एक कदम भी आगे पर आया बना जान से मार दूना बैठो बैठो इंस्पेक्टर विजय कहा है चाइद उपर होगा चाइद का क्या मार तुम्हें मालूम नहीं तुम खड़े-खड़े मेरा में क्यूं देख रहे हो तुम कुछ कर दो अन्जु के भाई को उन लोगों ने खिड़की से लग्ता दिया अगर हम कुछ करते हैं तो वो लोग उसे मार डालेंगे कि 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 क कि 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 मेरा अमर कहा है, सर, कहा है मेरा अमर के मा को ले आए हूँ, अमर उपर है, सलीटा, अरे, आ जाए, बहुत धूंडा तुम्हे, बहुत तलाश गा, मैं इस दुनिया की भीर में खो गई, मैंने किसी को नहीं बताया, कि अमर तुम्हारा बेटा है, अमर? हमारा बेटा? करह बहुतaye, कि तुम्हारा बेटा, बहुतimal कि रह प्राम कि दुम्हारा बेटादा विजे, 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 इस इस यूर डाद स्पीकिंग, डाद बोल रहा हूँ आगे तुम्हारे अब्बा हुदूर है अमर, माथूर, माथूर, अमर, वो तुम्हारा भाई है बेंटे ओ, भाई है तुम्हारा, वाउ स्लीट विजे, मैं कुलाज लेकर तुम अपने मेचे बोलारें consistently, किया, दुम्हार भाई आजए केूशत भाई बेचे की तुम्हारा भाई किया मैर आजे को हाई मोज्व, मेरा अजे मिल गया, तुमहारा पीता मिल गया तुम्हारा पिता मिल कि हम तुम्हारा पिता मिल कि हम तुम्हारा तुम्हारा पिता मिल कि हम तुम्हारा तुम्हारा पिता मिल कि हम तुम्हारा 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 तुम प्ल पेचे आरा तुम ठीको ना कुमारा दिल बहुत छोड़ता है अमर अगर तुम सच बता देते तो तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है मैं अपनी महापत के खाथित तुम्हें अपनी सारी दौलत यह दे देता है तुम क्या समझते हो मैंने इस सब कुछ तुम्हारी दौलत आसल करने के ली किया है बच्पन से आज तक जिस आग में तर्पा हूं, उसी आग में मैं अपने बाप को तर्पाना चाहता था, अपनी माँ को उसका हक दिलाना चाहता था, समझे, एक बेटे से उसकी माँ को छीन कर, अगर तुने मुझे पहले बता दिया होता, तो मुझे अपनी माँ मिल जाती, औ तुम्हें, तुम्हें मुझ जैसा भाई तु दॉलत का ही नहीं दिल का भी लाट सावे मेरे भाई आओ शरीटर कर दुम्हें जुम्हें बड़न कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जब खो कर दो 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 सकता है कि एम भाग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो